सुभा उठने के बाद घर की सफाई ना करती हो दिन में पलंग पर सोती हो रात्री भर बरतन जूटे जिसके घर में पड़े रहते हो उस घर में तुम अपनी धर्म पत्नी को धरिद्रता को लेकर प्रभेश कर जाई जहां नारी दिन में सोती हो जहां रात बर के बरतन जूटे रखे रहते हो उसके घर में तुम प्रवेश कर जाओ महराज और स्थान तो कहा जहां कि इमली का पेड़ हो पीपल का भरक्चो हो बड़ का पेड़ हो कांटे दार पोधे जिसके घर में लगे हो उस घर में तुम प्रवेश कर जाओ महराज अब दुसरा मुनी और दुर्वासा जी की तो बात चल रही है इतने में भगवान नारेण और लच्चमी का विवा हो गया था तो नारेण लच्चमी जी नारेण से बोली अपने विवा को आज 15 दिन हो गए ने एक वर चलो ना मिलने बगवान पूलेय चल चलते और बगवान ना रही है सीध है उस जेश्ता से मिलने के लिए दरीधरता से मिलने पहुँचे तो दरीधरता शा हाऊ बेटी हुई थी पीपल के पेड़ के नीचे पीपल के पेड़ के नीचे दरिद्रता बेखती है और वहीं पर पोज गए अब आप किसी से मिलने जाओगे तो क्या लेकर जाओगे अरे बोलो तो क्या ले जाओगे डंडा की मिठाई डंडे लेकर जाओगे की मिठाई लेकर जाओगे न कुछ भी मिठान मुँठा कराने के जिसकी विवाव हुआ है अभी विवाव हुआ है तो उसके मिठाई का डबबा लेकर चले और मिठाई का डबबा लिया पर जैसे भगवान नरेंड लच्मी को दिया लच्मी ने तुरंत जेश्टा देवी को दिया जेश्टा को दिया तो देते ही दरीदता ने मिठाई का तुझे मालम नहीं कि मुझे खटा और तीखा पसंद है लचमी जी की आँख में आशू भर गए लचमी जी भोली जी जी में तो समझी कि तुम्हारा विवा हो गया है हो सकता है तुम कुछ चेंज करी हो अपने स्वाद को क्योंकि विवा होने के बाद थोड़ा सा वेक्ति बदल जाता है मुझे लगता है आपने कुछ चेंज करा हो इसलिए मैं आपके लिए मिठाई लेकर आई है लचमी तुझे मालूम नहीं मैं क्या खाती हूँ मुझे नहीं चाहिए मिठाई का डबा फेग दिया आज भी कई द लचमी और दरीद्रता ये दोनों बेहने हर एक व्यक्ति के घर में प्रती दिन प्रवेश करती है पर लचमी के लिए मिठाई फिरिज में रखी होती है इसलिए लचमी सीधे अंदर चली जाती है और दरीद्रता के लिए निब्बू मिर्ची दरवाजे पर टंगा रहता है इसलिए वो दर्वाजे से खाकर वापिश चली जाती है दर्वाजे से खाकर पुरन वहीं से लोड़ जाती है कई लोग कहते हैं नजर के लिए बान नजर के लिए नहीं दरीदरता हमारे यह प्रवेश ना करे जेश्टा हमारे यह प्रवेश ना करे इसलिए निबू और मिर्ची को दर्वाजे पर बांदा जाता है पर कई लोगों को नहीं मालने तो वो कहते हैं नजर से बचाता है नजर से नहीं दरिद्रता का प्रवेश ना हो अगर दरिद्रता हमरे गर में प्रवेश कर रही है तो दर्वाजे से भोजन करकर निकल जावे हमारे घर के अंदर प्रविश्च ना करें इसलिए हिंदु धर्म की रिती आज भी घर के अंदर निब्बू और मिर्ची को एक ही डलिया में नहीं रखा जाता है अगर निब्बू और मिर्ची एकी डलिया में रखे रहते हैं तो उस घर में दरीदर्था का निवास होता है दरीदर्था का प्रविश्म मारत हमारे यहाँ तीन चीजे बेटी की विदाई में नहीं दीज़ें आप लोगों को मालूँ एक जाडू अरे बोला तो सही है की गलात है एक जाडू बेटी की विदाई में नहीं देते हैं एक चलनी चानने की बेटी की विदाई में नहीं देते और एक अचार की बरनी बेटी की विदाई में नहीं देते यह तीन चीजे नहीं देते चलनी भी नहीं देते जाडू भी नहीं देते कहीं कहीं जगा पर सुई भी नहीं देते सुई का भी प्रमान में देते सुई भी नहीं देते और एक अचार की बर्नी अचार की बर्नी भी बेटी की विदाई में नहीं देते क्यों? क्योंकि अचार की बर्नी में उसका घर पूरा तहस नहस हो जाता है, पूरा भरवाद हो जाता है पर आजकल माताओं का इतना प्रेम होता है ना बेटी से अब करें तो करें के और बेटी जिस गर में भी आती है ना वहां के उसके बेटी के ससुर भी के देदे तेरी मम्मी के प्रविष करेगा अगर बहू कि आंका तो उस घर में सुक नहीं रह सकता चार लोग भी होंगे तो चारो का मुह बिलकुल निबु की तरह कौटअर वा नी दीची कि तरह तेखी रही कि चाहिक तई प्रयास आगा अगर अचार खाया है बहु के घर गर कातो इसलिए बेटी की विदाई में चार चीज़े नहीं परमाद माद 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 म में दिया जाता और बास की डलिया में रख कर देते थे जिससे बंच बढ़े कपड़ा बांध कर देते थे जिससे भक्ती का चीर सदा बना रहे एक एक चीज का प्रमान था बेटी की विदाई में देने अब आज के जमाने में लोग तो जाने नहीं बस जो आजाए आंदो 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 और आतो गया फिर पचान दो फिर अब अब पचांदो बहुत कठीन है काना सरले पर पचाना कठीन है बहुत कठीन है तरलता नहीं है बोलो राद है बहुत कठीन था तो यह दरीतरता देवी को जेश्टा को और लच्छमी जी ने मिठाई दी उसने फेक दिया मुझे खटा और तीखा पसने मुझे नहीं चाए आप ले जाओ इसको मुझे खटा और तीखा लाकर दीजिए मुझे खटा और तीखा चाए आप लाकर दीजिए समझाए भगवान विश्णू लच्छमी जी से कर रहे है तेरी बेहन को समझाना बहुत कठीन है तू चल लच्छमी जी जाने लगी इतने में लच्छमी जी न भगवान न रहें से बिंती करी न रहें ये मेरी बेहन धरीदरता बेटी है पीपल के बेड़ के नीचे और पीपल के वरच्छ के नीचे मेरी बेहन बेटी हुई है इस पीपल के वरच्छ के नीचे तो ना जाने कितने कितने लोग पूजन करने के लिए आएंगे ना जाने कितने कितने लोग पूजन करने के लिए पहुचेंगे और यह धरीदर्ता यहां बेटी रहेगी तो दुनिया के लोगों के साथ में तो यह धरीदर्ता पीछे-पीछे उनके घर चली जाईगी फिर दुनिया के लोग पीपल के व्रक्ष की पूजन नहीं कर पाएं और पदम पुरान के अंदर लिखा है कि पीपल के व्रक्ष के नीचे बावन हजार ब्रहमनों का वासा होता है फिर पीपल के व्रक्ष का प्रमान क्या बागवान नरेंड बोले सुनो लच्छमी ये पीपल के ब्रक्ष के नीचे तुमारी बेहन दरीदरता निवास कर रही है पर जिसकी हाथ में या तो माला हो जल का पात्र होगा या कूंकू का चोपड़ा होगा या दियाबाती होगा जो अपने हाथ में कुछ ना कुछ लेकर आएगी पीपल के ब्रक्ष की पूजन के लिए और वापिस वो पात्र लेकर जाएगी उसके पीछे कभी दरीदरता उसके घर में प्रवेश नहीं करेगी और जो खाली हाथ पीपल के ब्रक्ष के नीचे प्रवेश करता है उसके साथ में धरीदरता उसके साथ पीछे-पीछे प्रवेश कर जाती है और सुनो लच्छमी आज शनिवार का दिन है जिस दिन में इस दरिद्रता से मिलने के लिए लच्छमी तेरे साथ में इस पीपल के ब्रच्छ के नीचे आया हूँ जेश्टा से मिलने के लिए तेरी बेहन दरिद्रता से मिलने के लिए शनिवार के दिन अगर कोई भूल से भी इस पीपल के विरच्छ के नीचे आकर नमन करेगा, प्रिणाम करेगा, पूजन करेगा, पाट करेगा, उसको सर्वसुक की अनुवोती प्राप्ट हो जाएगी, इसलिए शनिवार का प्रमान कहा गया, शनिवार की प्रमान कहा गया, और महराज, एक रविवार का दिन ऐसा हो अगर साथ दिन आपके हैं तो एक दिन मुझे दिया जाए मेरे सुक के लिए धरिदर्ता देवी तो रविवार के दिन इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे जेश्टा तेरी प्रक्रता के साथ में तु दुसाम उनी के साथ इसमें निवास करेगी केवल हिंदु धर्म में एक ही द दिन है जिस दिन इपल के ब्रक्ष को उखाड़ा जा सकता है और वो रविवार का दिन होता है कौन से दिन सनीवार मंगल सोंबार बुद्वार कभी भी आप पीपल के पेड़ को अगर दिवाल पैस उखाड़ों गए तो वो पीपल वापिस लग जाए पर रविवार के दि पेड़किन उखाड़ दो गए तो वहाँ पर दूसरा पीपल कभी नहीं लग सकता दूसरी बार लगे गई नहीं चाहिए वो दिवाल पर क्यों है कई लोग दिवाल पे से पीपल जाब हेड़ते हैं तो वहाँ पर केवल चाबल पटक दो और रविवार के दिन उसको निका इसलिए अमारे यहां रविवार की मातवता का भी प्रमार्ण अमारे यहां सास्तर करता है सनिवार को पीपल के पत्ते लाए जाते और जो व्यक्ति ज़्यादा विमार रहता है उसको रविवार के दिन पीपल के पत्ते की पत्तल बनाकर उसको भोजन कराकर पत्तल को चुर पीपल के पत्ते का प्रमानित दरिदता का निवास हुआ है तो पूनता का वहाँ प्रगट करा तो भागवत कती है मनुष्य की पूनता कहां है तो मनुष्य की पूनता है भगवान के भजन में भगवान की कथा में भगवत तात्विक सुक के अंतरगत भगवान की पूनता मा बड़ी मुश्किल से मनुश्य दे मिलता है और उसे मानव दे को पाकर भगवत भजन करना बहुत खटी नहाने और इसनान में अंतर है बातरूम में गए सामुन लगाया पानी डाला इसको कहते है नहाना और इसनान का मतलब क्या है इसनान का मतलब है हमारे कर्म कांडों में हमारे सास्त्रों में पंडित करते हैं इसनान करकर यह इसनान का मतलब यह नहीं कि पानी डाला चलाब में पूद गया इसनान कर लिया इसनान वो नहीं है इस नान का मतलब है मनुष्य के सरीर में साड़े तीन करोड 5C कि रहोटे है कितने 10 certains तीन करोड रों चित्र और एक दिन में जब मनुष्य के मुख्यू से इस साड़े तीन करोड़ भागवान का नाम निकल जाता है तब जाकर मनुष्य का इसनान हो पाता है जो बात्रों में जाकर पानी कूड़ा वो तो नहाना होगा इसनान करने से एंकार बड़ता है और इसनान से खचलहेगा करने सेकंच भजन करने पिर इसनान करना मतलब ससंग में जाना सथन जाना मतलब महां पर 構ई मांना हमारा को सम्मान निए सर्संग में सब्ड़ागा सभी इस बजने चिक अगारा कई लोगों को बड़ी इश्चा रहती थी एक बार सत्भामा जी को भी बड़ा गुस्सा आया सत्भामा ने एक बर कनेया जी को देखकर और रुक्मनी जी से पूचा ये कनेया को हो क्या गया जब देखो जब भाग भाग के द्रोपती के घर चले जाता है ये द्रोपती से रिष्टेदारी किया इसकी क्रिष्ण की रुक्मनी जी ने कहा द्रोपती उनकी मूँ बोली बेहने तो यह सिकाई की बेहन जाजासी देर में भगवान को बुला लेती और भगवान भी पूरा द्वार का छोड़के उसके घड़बग जाता है एकाद दिन मुझे ये द्रोपती को सही करना पड़ेगा सद्भामा जी बोली रुक्मनी जी और भगवान ने कानों से सुनी लिया सुनते ही बगवान तुरंत आये और आतर बोले में जा रहा हूं इतने में तुरंत रुक्मनी ने पूचा कहां जा रहे हो प्रभू बगवान बोले मैं अपनी बेहन द्रोपती के घर जा रहा हूं सत्वामा जी बोली अच्छा इतने में बगवान बोले तुम चल रही हो क् सतवामा जीने रुकमनी को कोनी महार केका आज मोका मिला चल आज नननके तो एसा ठीक करेंगे जिंदगी बर नी पुलाई सतवामाजी तुरंद केती हैं हाँ पर हम चल रहे है रुकमनी जी बोले रहे हम भी चल दोनों चल दी नानननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन सत्मामा से भगवान ने का सत्मामा तुम तेल लगा रुकमनी तुम चोटी करना दुरोपती की हाओ सत्मामा जी जो तेल लगाने वेठी हैं तेल लगा ते सत्मामा जी ने एक बाल तोड़ दिया जो तोड़ा दुरोपती कुछ नहीं भोली पर उस बाल को तोड़ती उसमें से अवाज आई है कृष्णि सत्भामा जी ने फिर दूसरा बाल तोड़ा फिर उसमें से अवाज आई है कृष्णि सत्भामा जी ने फिर बाल तोड़ा उसमें से फिर आवाज यही कृष्णी जैसे बाल तोड़ने पर आवाज आ रही है बार बार आवाज आ रही है सत्भामा उरी प्रत्वी पर मात्रिक दुरुपती ऐसी है जो एक दिन में साड़े तीन करोड बार मेरा नाम जाप करती है इसलिए मैं धोर धोर कर इसके पास जाता हूँ इसके हर एक रूम में मैं समाया हूँ मैं समाया फिर भी सेहन नहीं हुआ पिर भी सत्वामा से सहन नहीं हुआ और सत्वामा जी ने चोटी करते करते पूछी लिया दुरुपती से ए दुरुपती जी जी एक बात बताओगी दुरुपती बोलो क्या पूछना है हमारा एक पती और हम 16180 रानी तो भी हमारे केने पे नहीं चलता है और तू अकेली और तेरे पाँच पती तेरे केने पे चलते हैं कहां की बूटी खिला दी तूं अब बहुत्तियों का येसी कौन सी जड़ी बूटी खेला ही है एसा कौन सा जादू कर दिया जो तेरे पांच पती तेरे केने पर चल रहा है और हमारा एक पती हमारे केनों पर नहीं चले अब ये बात अगर किसी इस्त्री से कहो कि तेरे पती तेरे कहने पर चल रहा है तो बुरा तो लगेगा मैं और हमारा पती नहीं चल रहा है बहुत गुस्सा आया दुरुपती को पर बोली कितना सुंदर दुरुपती बोलती है भावी मेरा कृष्ण भी आपके कहने पर चलता जैसे आज मेरे पाँच पती मेरे कहने पर चल रहा है मेरे पाँच पती मेरे कहने पर केवल एक शर्त पर चल रहा है याद करो जी जी भावी जब मेरा भिवा हुआ था ना मैं अर्जुन के साथ में ब्याही थी अरजुन मुझे लेकर आए और मेरी सास रोटी बना रही थी सास रोटी बनाते बनाते अरजुन ने कह दिया मा हम देखो क्या लाए है और जैसे ही सास ने पलट कर नहीं देखा और कह दिया पांचो बाट लो और मैं पाँच पतियों की पत्नी बन गई अपना सास का कहना मानी मैंने अपने सास का बाक्य का आदर करा और मैं पाँच पतियों की पत्नी बनी पर भावी मैंने अपनी सास का सम्मान करा बन में भी रही तो साथ निभाया जंगल में भी रही तो साथ निवाया और आपने कौन सा साथ नहीं पाया भावी तुम 16,180 रानिया थी और तुमारे साथ ससूर देवकी और वसुदेव द्वारका में मिलने के लिए आये थे 16,180 रानिया तुम अपने अपने कमरे में जाकर सो गई ममी और साथ ससूर को हॉल में पटक दिया अगर एक भुभी अपना कमरे छोड़ कर दे तही मम्मी दो दिन के लिए आई ओ इसमें ठेर जाओ पापा इसमें ठेर जाओ तो साथ ससूर का अगर तुम आदर करती अगर तुम तुमारे पती के माता पिता का आदर करती तो ये पक्ता था कि तुमारा पती भी तुमारे कहने पर चलता पर तुमने अपने पती के माता पिता का आदर नहीं करा इसलिए तुमारे पती भी तुमारे कहने पर नहीं चलती तुम आदर तो करती भाबी आज भी वो देवकी वसुदेव हाल में बेठें और सबरानी अपने अपने कमरे में बेठी है द्वार का गए हो आप लोग द्वार का गए हो तो द्वार का में जाकर देखना देवकी और वसुदेव का मंदिर द्वार का दीश के ठीक सामने सबरानी अपने अपने भवन में सम्मान करोगी तो सम्मान मिले आदर करोगी तो आदर मिले आप अगर माता पिता का आदर तो करो बचन तो निभाव जब लड़का और लड़की की साधी होती है न तो मैं साथ पांच बचन बोलते हैं इधर बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं मालम नहीं जोत पूर में बोलते हैं साथ पांच ही बोलते हैं कि चोदा पंदरा बोलते हैं अच्छा साथ पांच लड़की के साथ और लड़के के पांच बचन लड़की अपना वचन निवाती है तो वचन में एक वचन दिलवाती है कि तुम मेरे माता पिता का अधर करना लड़के से किलवाती है लड़का कहता है हाँ करूँगा पर लड़के के पाँच वचन में ये बचन नहीं रेता कि तुम मेरे माबाब का सम्मान करना क्यों नहीं रेता लड़की के साथ बचन में लड़की अपने लड़के से बचन दिलवाती है पंडित बोलता है कि लड़की का एक बचन है कि तुम हमारे माबाब का सम्मान करना लड़के से हुंकारा भरवाई जाता लड़के से पूचा जाता कि तुम लड़की के मावाब का सम्मान करोगे हाँ पर लड़के के पाँच बचन में ये बचन नहीं रेता कि तुम मेरे मावाब का सम्मान करना किसी ने पूचा गुर्देव ये बताओ लड़की के साथ बचन में एक बचन है कि तुम उसके मावाब का सम्मान करो तो लड़के ने बचन क्यों ने दिलवाया लड़की से कि तुम हमारे मावाब का सम्मान करना भागवत कहती है इसलिए वचन नहीं दिलवाया क्योंकि लड़का ग्यानी है उसको मालुम है जब ये अपने मावाब का सम्मान मुझे से करवा रही है तो ये पक्का है कि मेरे मावाब का सम्मान भी ये कर लेगी तो मुझे वचन दिलवाने की जरुवती नहीं मैं क्यों वचन दिलवाँ जब ये अपने मावाब का सम्मान कर रही है अपने माता पिता के लिए एक पराए लड़के से हुंकाना भरवर ही कि मेरे मावाब का सम्मान करना जब इसके मन में अपने माता पिता की परती इतना आदर है तो मेरे मामाब के पर इसके मन में कितना आदर होगा, इसलिए मुझे वचन दिल्वाने की जरूत नहीं, ये लड़की घर की संस्कारी थे, और मेरे माता पिता का आदर करेगी, ये मुझे लगता में मानता है इसलिए लड़का वचन नहीं दिल्वाता कि तुम मेरे मावाब का सम्मान कर उसने एक ने दिलवा लिया वो ही बोलते है बचे नकाब